चंद्रयान्थरी के चांद की सतफ पर उतरने के बाद की ये एतिहासिक तस्वीरे हैं। इन तस्वीरों में दिख रहा है कि कैसे चंद्रयान्थरी का प्रज्ञान रोवर विक्रम लेंडर से धीरे धीरे नीचे उतर रहा है। चंद सेकेंड में रोवर चांद की सता पर जा पहुँचा जिसके बाद रोवर अपने मिशन में लगा हुआ है। अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि लेंडिंग से 14 दिन बाद प्रज्ञान रोवर और विक्रम लेंडर का क्या होगा। इसके लिए कुछ बातों को समझना जरूरी है। दरसल विक्रम लेंडर और प्रज्ञान रोवर की लाइफ एक लुनर डे धर्ती के 14 दिनों के बराबर होता है। इन 14 दिनों में प्रज्ञान रोवर चान्द की सतह से डेटा जुटा रहा है और उसे विक्रम लेंडर तक भेज रहा है जिसके बाद ये जानकारी इसरों तक पहुँचेगी। इन 14 दिनों के लिए रोवर को कई काम सवपे गया है। इन 14 दिनों में रोवर चान्द की सतह का मजे से सफर करेगा, इन सी टू एक्सपेरिमेंट करेगा और चान्द के बायू मंडल की मौलिक सनरचना को पढ़ेगा। रोवर में एक अलफा पार्टिकल एक्सरे एक्सपेक्टरो मीटर लगाया गया है। ये रासानिक बनावट को प्रकट करेगा, इसकी वज़र से चंद्रमा की सतो को काफी अच्छे धंग से समझने में मदद मिलेगी। अभी तक चंद्रयान थिरी चान्द की कई तस्वीरें और वीडियो भेच चुका है जिस पर रिजश्वरो अध्यान कर रहा है। अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि चंद्रयान थिरी का विक्रम लेंडर और प्रग्ज्ञान रोवर 14 दिनों का समय पूरा हो जाने के बाद क्या करेंगे। क्योंकि 14 दिनों के बाद चंद्रमा पर रात हो जाएगी और ये बेहर ठंडा हो जाएगा। क्योंकि पर या धिक के बाद भी काम कर सकते हैं। उमीद ये भी जताए जा रहा ही है कि चंद्रमा के दूसरे लुनर डे यानि जब फिर वहाँ से उगेगा तब वह फिर से एक्टिव हो सकते हैं। हालाकि ये संभावना भर ही है वास्तों में दूसरे लुनर डे में विक्रम लेंडर और प्रज्ञान रोवर के साथ क्या होगा फिलाल फुक्ते तरीके से नहीं कहा जा सकता है भरहाल चंद्रयांथरी की लेंडिंग के पंद्रहवे दिन के बाद ही इस बात को फुक्ता किया जा सकता है जिसके लिए थोड़ा तो इंतजार करना ही होगा इस खबरम बस इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए जुड़े रहें वन इंडिया हिंदी के साथ